ओम श्री कुष्ण परमात्मने नमहां श्रीमत भागवत कथा दुरुष्टान्त अने रहस्या हिरन याक्षना मृत्यूना समाचार सामड़ी हिरन कश्यपू कहे मारा भाईने मारनार विश्णू साथे हुँ युद्ध करीज माता दीतीने हिरने कश्यपूए अनेक प्रकारे बोधाप्यो मारा भाईने सद्गती मली छे मा तु रडिश नहीं दीतीने संतोष थायो हिरने कश्यपूए विचारिऊ के हुँ आजे विश्णू साथे लड़वा नहीं जाओ हुँ तपस्चर्या करी ब्रह्मा जी ने पहला प्रसन्न करीश ब्रह्मा जी वर्दान आपसे एक वकत अजर अमर थाईश ते पछी विश्णू साथे युद्ध करवा जैश हिरने कश्यपू तपस्चर्या करवा जाईश धेनी नी पत्नीनों नाम चे कायादू कायादू है पूछीँ के तपस्चर्या करी गेर क्या रे आवशो हिरने कश्यपू ए जवाब आपयो गेर आवानो धाडो नकी न थी, दसजार वर्ष तप करीश, तप करी अनेक सिद्धियो प्राप्त करी घणा वर्ष गेर आविश, हिरने कश्यपू मंदरा चल परवत पर आवयो छे, अलबत आकथा भागवत मा न थी, पन व्यास जीए विश्रु पूराण मा आकथा लखी छ देवो ये ब्रुहस्पती ने प्रार्थना करी, कि हिरने कश्यपू नी तपस्चर्याम विख्ण करो नईतर तो अनर्थ थेई जशे, ब्रुहस्पती पोपट रुपे मंदरा चल परवत उपर आवया, हिरने कश्यपू जे जग्याए तप करवा बेठेला, तेनी नजितना जाड़ू पर बेसी नारायन, नारायन, बूलवा लागे, जारे हिरने कश्यपू मंत्र नो जाप करवा लागे, कि तरत पोपट नारायन, नारायन नो जाप करवा लागे, हिरने कश्यू पे विचार्यू, जे विश्णू ने मारवा तपस्चर्या करू छूं, तेनी आ पो पति तेज दिव से घेर पाच्छा आवया, तेथी जन आश्चरे तो थाईू, सवार मा तो मुटी-मुटी वातों करता ताने पाच्छा केम आवया, परन्तु सिधे-सिदू कारण पति ने पूछाई तेम नो तू, पति स्वभावना भारे कड़कने करुधी हदा, कई बेसे के तेमा तारे पंचाट करवनी श्री जरूर तो कया धुए विचारियो, युक्ति थी काम लैश, तो कारण जानी शका से, पतिनी खांगी वात जानवी हो इत्तो आ कया धुने गुरू गणवाजे वाचे, बोजन मा वशी करण होई छे, नोकरों ने आग्ना करी, मारा पति पति देवने माते आजे हुज रसोय बनाविश, लोभी ने द्रव्य थी वश करी सकाई, अभिमानी ने वखान थी वश करी सकाई, हिरने कश्य पू अभिमानी छे, कया धु सेवा करतां करतां वखान करवा लागी छे, बोजे कालिदास ने एक वकट पूछे लू, क्या इंद्र चंद्रादी देवो तमारा थी थर थर कांपे छे, ये तमें जितें द्रिय चो ग्नानी छो, आपना जेवो वीर थयो नती, थवानो नती, वो तो भाग्ये शाड़ी के आप जिवा पति मने मल्या, आप धारेलू काम कर्या, अगर पहांचा फरोज ने, पना जे वन दूए गरम डरल ठोकणा खवडावयां शे, राक्षसोंने आवुज भावे चे, सात्विक अन्न जेने भावे नहीं, ते राक्षस, चमवा बेसे चे त्यारे कितला वाल्ती शरुवाट करे चे, आ राक्षस चे, आ हार उपरती मनबुद्धीनी परिक्षा धाई, आ राक् लागयो, मारू काम करया वगरू, पाचों न आवू, पना जे विग्ण आवियो, अब शुकन थाया, एटले पाचों आवू पड़ियो, खया दूए पूछू, शू विग्ण थायो, शू अब शुकन थाया, जवाब मलेो, हुझे जाड नीचे बेसे तपस्चरिया करतों ह हो तो ते जाड उपर एक पोपट आवे हो, अने नारायान, नारायान भूलवा लागयो, खया दून आनन थे हो, विचारियो, मारा पती परमात्मानू नाम कोई दिवस लेता न थी, हूँ कैश, कि नारायान नी दून करो तो मानेते हो न थी, भारे अभिमाने छे, ते ती युक्ति करवी पडशे, युक्ति थी पती ने पाप करता अटकावे, तेने कल्यान ना मारगे वाले ए पत्नी छे, पती ने धर्मना परमात्माना मारगे वाले तो पत्नी धर्म पत्नी छे, पत्नी पत्नी ने धर्म और मोक्ष ना मारगे वाले छे, आ सुन्दर तक छे, आ भोजन ठाया पच्छी शयन वक्ते कया दू चलन सेवा करवा लागी। पूछिऊं। आपे भोजन वक्ते वाद करी पन मारो ध्यान बराबर नहतु। कहो तो वनमाशू थै। देवी त्या पोपत आगयो। अने श्रीमन नारायन करवा लागयो। पोपत शू बोले। नारायन नारायन जाओ जाओ जाओ। पोपत ने कहें मुल्टावर तुमसे। खरेकर पोपत बोले। हाँ हाँ अरे ये तो नारायन नारायन कहाज करे। पेलो विचारो काम वश थैलो। ये पत्नी जेम पूछे ये ते मुत्तर आप्या करे। कया दुए आ प्रसंग नो लाब लई पती पासे 108 वार नारायन नारायन नो जाप कराल। साधारेंडिते पूरुष कामांद होवाती स्तरीने आदीन जोईचे। येले पत्नी धारे तो पतीने सुधारी शके। पत्नी लाय कशे तो पतीने पन भगवत भजनमा वार शे। कया दुए युक्ती थी पती पासे वारम वार भगवान नू नाम लेवडाव्य। मातापिता भगवान नू नाम लेता हता ते वक्ते प्रलाद जी महाना पेटमा आव्याचे। आथी हिरनेकश्यपू राक्षसो अच्छत्ता प्रलाद महान भगवत थाया। कया दुए सगर्भाचे हिरनेकश्यप तपस्टरिया करवा गयो। चत्त्री सजार वर्षो तपस्टरिया करी अन्य जलनों त्याक करयो। कल्यूग मां अन्यमय जलमय प्राण छे। आ सत्यूग नी वाद छे। सत्यूग मां अस्थीमय प्राण हता ते थी आ शक्य बन्यू छे। हरी हियो। क्सक करेंग मियू जलम । झाहत रहर इंभा प्रण्ष प्राण है क्सक्त्री सार gehenही है की बन्यूईऴ मां अन्य वी प्राण है संकत्री। प्र शिरा कर दो